Hello friends, आपकी Kamini एक बार फिर हाजिर है आपके लिए एकदम नई रेसिपी लेकर के। तो फ्रेंड्स, आप सभी से मेरा निवेदन है कि अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा भी पसंद आती हो तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और मेरे वीडियो को एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए करते हैं फटाफट से शुरू।
आज हम बनाएंगे बैंगन की बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। आपने ये रेसिपी बनाई तो होगी लेकिन शायद ही इस तरीके से बनाई हो। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं तरीका। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके का मोटा और थोड़ा सा लंबा बैंगन लिया है और बैंगन के आगे पीछे के पार्ट को हमें हटा देना है इस तरीके से। और अब हम इसकी स्लाइस कट करेंगे। तो स्लाइस हमें इसकी गोल गोल ही कट करनी है और साथ में बैंगन को भी चेक कर लेना है कि कोई बैंगन ख़राब तो नहीं है। तो लीजिए इस तरीके से हमने दो बैंगन कट किए हैं। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हो तो आप ज़्यादा बैंगन ले लेना, लेकिन दो बैंगन सफिशिएंट हैं इस तरीके की रेसिपी के लिए। क्योंकि फ्रेंड्स, जब हम दाल चावल या फिर कभी मन होता है ना इस तरीके से ये रेसिपी बनाने के लिए, तो ये इंस्टेंट बन जाती है। तो चलिए फटाफट से बैंगन को हमने गोल कट कर लिया है। क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग देख लेना, ज़्यादा ले सकते हैं या कम भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमें बैंगनों में डाल देना है पानी। पानी इनमें अच्छे से डालना है ताकि बैंगन पानी में अच्छे से डूबे रहें, इससे बैंगन काले नहीं पड़ते हैं। और बस ये देखिए मैंने इस तरीके से पानी डाल दिया। अब रखते हैं साइड में, एक तैयारी और कर लेते हैं। अब यहाँ पे हमें 1 से 1.5 चम्मच धनिया का पाउडर, साथ में हमें यहाँ पे हल्दी पाउडर लेना है आधा चम्मच, आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा रेड चिली पाउडर, 1/4 चम्मच गरम मसाला, 1/4 चम्मच से भी कम कसूरी मेथी लेंगे। साथ में हम काली मिर्च डालेंगे और यहाँ पे मैंने लिया है आमचूर का पाउडर आधा चम्मच के करीब। साथ में हींग डालेंगे, टेस्ट तो बढ़ेगा ही, साथ में बादी भी ख़त्म हो जाएगी। अब यहाँ पे हम काला नमक डालेंगे, थोड़ा सा स्वाद के अनुसार सफ़ेद नमक डालेंगे। काला नमक डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा पास्ता मसाला डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं, बहुत थोड़ा। मैगी मसाला भी डाल सकते हैं, जो आपके पास हो वो डाल दें। कुछ ना हो तो किचन किंग मसाला ऐड कर दें या फिर सांभर मसाला, छोले मसाला, जो भी पड़ा हो वो आप यहाँ पे ऐड कर देना, टेस्ट बढ़ेगा। चलिए मसाला तैयार है। अब यहाँ पे हम लेंगे एक छोटी कटोरी बेसन और अब हम इसमें पानी डालेंगे और इसे बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। और ये बेसन का हमें गाढ़ा ही घोल बनाना है, तो बस लम्स वगैरह ना हो और इसे पानी डाल करके अच्छे से हमें हाथों से मिक्स कर लेना है। तो बस यहाँ पे जो बात है वो ये है कि यहाँ पे हमें गाढ़ा ही बैटर रखना है, पतला हो जाएगा तो रेसिपी हमारी ख़राब हो सकती है। तो ये देखिए लम्स फ्री हमारा बैटर बन करके तैयार है। और चलिए मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी भी दिखाती हूँ। ये देखिए किस तरीके का गाढ़ा बैटर हमने बनाया है, पतला बैटर मत करना। चलिए बताती हूँ इसे बनाना कैसे है। अब यहाँ पे जो बैगन पानी में डूबे हुए थे, इन बैगन को हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो हल्का हल्का सा इस तरीके से निकाल लेना ताकि इसमें पानी जितना हो सके कम ही रहे। तो इसीलिए मैं प्लेट में रख रही हूँ ताकि जो भी इसमें पानी बचा है वो प्लेट के अंदर आ जाए। तो बस सारे बैगन इस तरीके से हम निकाल लेंगे, हल्का हल्का इस तरीके से हाथों से पानी झटकते हुए, ताकि बैगन में जो भी पानी है वो निकल जाए। पूरा अच्छे से नहीं निकलेगा लेकिन थोड़ा बहुत पानी हमें इसमें लगा रहने देना है। आगे देखते हैं किस लिए। तो चलिए यहाँ पे आप जो मसाला है ना, इसे हमें बैगन को इस तरीके से मसाले में कोट कर लेना है। तो देखिए जो पानी थोड़ा बहुत बैगन में चिपका हुआ था ना, उस कारण से ये मसाले इस बैगन में बहुत अच्छे से कोट हो जाएंगे। और ये मसाले बहुत टेस्टी हमने बना करके तैयार किए हैं। तो बस सारे बैगनों को हमें क्या करना है, इस मसाले में अच्छे से कोट कर लेना है और थोड़ी देर के लिए हमें इसे छोड़ देना है ताकि जो मसाले हैं ना ये बैगन में अच्छे से लिपट जाए। यानी थोड़ी देर इस तरीके से लपेट करके ज़रूर से 5 मिनट के लिए छोड़ना है। तो लीजिए हमने बातों बातों में सारे बैगन इस तरीके से मसाले से कोट कर लिए हैं। अब यहाँ पे हमें इसे 5 मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि ये बहुत अच्छे से सेट हो जाए। तो 5 मिनट हो गए हैं। अब ये जो बेसन हमने घोल बनाया था ना, इसको बढ़िया से इसमें इस तरीके से डिप करेंगे और फटाफट से तेल में डालेंगे। तो चलिए मैंने आपको बता दिया है, गाढ़ा इसलिए रखा है ताकि ये बिल्कुल बहे ना। अगर पतला बैटर करेंगे ना तो जब बेसन में डिप करेंगे तो क्या होगा, जो मसाला हमने बैगन में चिपकाया है ना वो बेसन में ही आ जाएगा। इसीलिए गाढ़ा बैटर रखना और फटाफट से इस तरीके से कोट करना और डाल देना। अगर बेसन पतला होगा तो जैसे कि मैंने बताया कि सारा जो मसाला है ना बैगन का, ये बेसन में ही आ जाएगा। तो बस इस तरीके से एक एक स्लाइस लेना है और इस तरीके से गाढ़े गाढ़े बेसन में हमें डाल करके कोट करना है और फटाफट से तेल में डालते जाना है। तो फ्रेंड्स मैंने आपको बता दिया कि आपको क्या गलतियां नहीं करनी है। और ये हम बना रहे हैं बेसन के बहुत ही स्वादिष्ट, सॉरी बैगन के बहुत ही स्वादिष्ट से पकौड़े। तो ये पकौड़े नॉर्मल आप खा सकते हैं चाय के साथ, चटनी के साथ, लेकिन स्पेशली ये जो मसाला होता है ना इनके अंदर, ये दाल चावल जब आप बनाएं तो करारे करारे ये beigan ke pakode इंस्टेंट बनाए दाल चावल के साथ बहुत अच्छे लगते हैं।
या फिर दाल बनाई है, चावल नहीं बनाया, रोटी बनाई है, तो इस तरीके से ये जो है एक बाइट हम दाल चावल की लें और सूखा इसे खाएं। जैसे आलू की भुजिया खाते हैं ना, बिहार में बहुत प्रसिद्ध है कि दाल चावल के साथ आलू की भुजिया खाई जाती है। इस तरीके से ये बैगन के भजिए या फिर पकौड़े कह सकती हैं आप, दाल चावल के साथ बहुत अच्छे लगते हैं। नॉर्मल इसे रोटी के साथ भी खाया जा सकता है और सूखा भी चाय के साथ एंजॉय किया जा सकता है। इतने ज़्यादा टेस्टी लगते हैं ना कि जब आप इसे बनाएंगे तो खुद ही जो है इस तरीके से बनाना पसंद करेंगे, बहुत लाजवाब। तो बस एक बैच हमने अलट पलट करके सेक लिया है। और ये देखिए गाढ़ा बेसन होने के कारण बिल्कुल भी मसाला नहीं इसमें लिपट रहा है, मतलब अच्छे से बेसन कोट हो रहा है। और 10 मिनट बैगन में मसाला लगा के ज़रूर छोड़ देना, 5 से 10 मिनट, ताकि बैगन के ऊपर मसाला अच्छे से जो है कोटेड हो जाए और सूख भी जाए। इसके बाद ही हमें बेसन में इसे डिप करना है। और ये देखिए इस तरीके से चम्मच की हेल्प से भी आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी मुझे पता है कि आपको बहुत पसंद आ रही होगी, क्योंकि जो बैगन खाने के शौकीन हैं उनके लिए तो एकदम नया टेस्ट है। पकौड़े ही हैं बैगन के, लेकिन थोड़ा सा पकौड़े से डिफरेंट टेस्ट आता है, खाने में बहुत ही क्रिस्पी करारे बन करके तैयार होते हैं। तो बस इन्हें हमने डाल देना है तेल में और इन्हें पलट लेना है और पलट करके हमें दूसरी तरफ से भी इन्हें सेकने के लिए छोड़ देना है। फ्रेंड्स बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में, आप एक बार आप इस तरीके से बना करके ज़रूर ट्राई करना, मुझे पता है कि बहुत बहुत आपको पसंद आएंगे। तो लीजिए हमने इन्हें अलट पलट करते हुए बढ़िया दोनों तरफ से सेक लेना है। तो बीच में जो एक आधे रह गए हैं उन्हें भी मैं पलट रही हूँ और अच्छे से गोल्डन कलर आने तक सेक लेना है। और चलिए इसका बहुत ही सुंदर सा कलर आ गया है, फटाफट से इन्हें निकाल लेते हैं। तो लीजिए हमने इन्हें निकाल लिया है और ये हमारे बिल्कुल बहुत ही क्रिस्पी करारे जो है पकौड़े बैगन के बनके तैयार हैं। तो ये इतने मसालेदार होते हैं ना कि खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। आमचूर वगैरह डाला है तो बहुत ही अमेजिंग। ये देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी हैं, ये देखिए बिल्कुल सॉगी नहीं है, एकदम करारे हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे लग रहे हैं, बैगन भी प्रॉपरली अंदर से पका हुआ है। तो भाई इस तरीके से बनाना तो बनता है। जब भी दाल चावल कभी भी आप बनाएं, एक बार ये रेसिपी दाल चावल के साथ ज़रूर ट्राई करना, बहुत पसंद आएंगे। मेरे घर में तो ये सभी को दाल चावल के साथ अच्छे लगते हैं। जब भी दाल चावल गर्मा गर्म दोपहर में मैं बनाती हूँ तो इस तरीके से बैगन अगर घर में होता है तो मैं ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करती हूँ, लेकिन स्पेशली मुझे ये रोटी के साथ बहुत पसंद है। तो देखिए फ्रेंड्स मुझसे नहीं हुआ कंट्रोल और मैंने आधी रोटी ले ली और बहुत ही बढ़िया लगते हैं खाने में, अंदर से एकदम मसालेदार, ऊपर से क्रिस्पी करारे, खाने में बहुत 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 पसंद आएंगे।
तो फ्रेंड्स, मेरी आपसे प्यारी सी रिक्वेस्ट है, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, अच्छी नहीं लग रही हो तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन जब आप बनाएंगे ना तो आपको इतनी ज़्यादा पसंद आएगी कि आप इसे हमेशा बनाना पसंद करेंगे। बहुत बहुत पसंद है, बहुत ही पसंद आएगी। तो भाई इस तरीके से ये रेसिपी बनाना तो बनता ही है। और अगर आप मुझे फेसबुक पेज से देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे पेज को फॉलो करना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।